हेलो दोस्तों, स्वस्थ जन समृद्ध राष्ट्र। बहुत सारे TV channels, social media platforms जो लिंक वगैरह होते हैं उसके थ्रू डिफरेंट तरह के vaccine देखकर आप लोग बहुत खुश हो जाते हैं, एक दूसरे को व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर डालने लगते हैं कि आज इसराइल ने ये vaccine बना लिया, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने ये बना लिया, ये कहीं PGI Chandigarh ने ये vaccine बना लिया, इटली ने ये vaccine बना लिया, और खुश होने लगते हैं कि चलो अब तो कोरोना का vaccine आ ही गया। तो इसके संबंध में मैं डॉक्टर होने के नाते आपको जानकारी देना चाहूँगा कि मैंने इन तीनों चारों जो vaccine सुन रहे हैं हम लोग, उसके बारे में जब देखा तो कई लोग हम में से और इवन न्यूज़ चैनल तक ये गलती करते हैं कि vaccine और दवा का अंतर नहीं जानते हैं। पहले ये समझ लीजिए दवा और vaccine का अंतर, तो आपको समझ आएगा कि इन जो, जो दावे जो आप बता रहे हैं उनमें कितनी सच्चाई है। Vaccine जो होते हैं, vaccine हमेशा किसी भी बीमारी से बचाव के लिए दिए जाते हैं, जैसे कि चिकन पॉक्स का vaccine, डीपीटी का vaccine, इन बीमारियों से बचाव के लिए, ठीक है। वहीं दवा जो होती है, जब कोई व्यक्ति बीमार हो गया तब दी जाती है, नहीं। अब जो मैं बात करता हूं PGI Chandigarh के जिस vaccine की बात हुई, एमडब्ल्यू vaccine, वह vaccine कुछ पेशेंट्स में वहां के डॉक्टर्स ने बीमार कोरोना पेशेंट को दिया और वो ठीक हो गए, ठीक है। लेकिन ये डॉक्टर्स ने दावा नहीं किया ठीक होने का, वो इस पर ऑब्जर्वेशन करें, अभी और डेटा की ज़रूरत होगी और जांचों की ज़रूरत होगी और एक बड़ा ग्रुप लेके और एक प्रॉपर जो स्टडी होती है, जैसे जैसे रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल बोलते हैं लैंग्वेज, साइंस की लैंग्वेज में, जब तक वह सब नहीं हो जाएगा तब तक वो दवा इफेक्टिव है या नहीं, या उसके कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है, ये सब नहीं पता चलेंगे। तो इसको डिफरेंट ट्रायल्स में किया जाता है, चाहे वो vaccine हो चाहे दवा हो, फेज़ ज़ीरो ट्रायल, वन, टू, थ्री, ऐसे ट्रायल्स होते हैं। इसके बाद ही वह मार्केट में यूज़ में आती हैं दवाएं। तो पहली बात तो ये vaccine नहीं है यदि वो बीमार होने के बाद में दिया जा रहा है तो, ठीक है। भले वो अभी रिसर्च फेज में, तब भी वो vaccine नहीं कहलाएगा, वो उसके लिए ठीक करने वाली दवा कहलाएगी। और अभी हम लोगों को किस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है? Vaccine की, मतलब कोरोना हो ही ना, यदि वो बनेगा तो वो बहुत बड़ी बात होगी। हाँ, दवा की भी ज़रूरत होगी, जो लोग बीमार हों यदि वो उनकी जान बच जाए तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट बात होगी, लेकिन ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है vaccine, ठीक है। तो ये ऐसी कोई भी चीज़ जो कि बीमार व्यक्ति को देखकर ठीक कर रही है वो vaccine नहीं कहलाएगी, ठीक है। इसी तरह का जो है इसराइल का जो आ रहा है कि इसराइल इसराइल ने एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनाने का वहाँ पर एक दावा कोई भी साइंटिस्ट नहीं करता, वो तो न्यूज़ मीडिया हाउस वगैरह लीडिंग क्वेश्चंस पूछकर ऐसा निकलवा लेते हैं कि आप क्या कर रहे हैं सरकारों से या उससे, तो दावा नहीं कर उन्होंने भी किया है, लेकिन उन्होंने इसमें कुछ इफेक्ट देखा है कि शायद कोरोना के जो अत्यधिक बीमार पेशेंट्स हैं वो बच सकते हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडी से। सेम प्लाज्मा थेरेपी है, जो कन्वलेसेंट प्लाज्मा जो एंटीबॉडीज जिनमें बन जाती हैं मरीज की, उसको लिया जाता है। और प्लाज्मा थेरेपी का भी बहुत हाइप था, अभी भी इसके बहुत ही ऐसे रिजल्ट्स नहीं आए कि ये बहुत इफेक्टिव ही है, ये सिर्फ ट्रायल फेज में है। इनफैक्ट हमारे कॉलेज में भी इसका ट्रायल जल्दी ही शुरू होने वाला है, लेकिन इसको रिकमेंड नहीं किया गया है, ठीक है। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ जो होती हैं वह भी यदि बीमार व्यक्ति को दी जा रही हैं तो वो vaccine नहीं कहलाएंगी भाई। बहुत सारी पोस्ट शेयर हो रही हैं ऐसे कि वो इसराइल ने ऐसे vaccine बना लिया है। दूसरा, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ काफ़ी महंगी होती हैं। मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कोई नई चीज़ नहीं है। रिटुक्सीमैब, इन्फ्लिक्सीमैब जैसे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ डिफरेंट बीमारियों में आज भी यूज़ होती हैं, जैसे कि कैंसर्स में, नेफ्रोटिक सिंड्रोम जो किडनी की बीमारी होती है, या आईटीपी में। तो मोनो, और साथ में एक और प्रॉब्लम है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ के साथ कि काफ़ी महंगी पड़ती हैं, एक एक इंजेक्शन बीस हज़ार से एक लाख तक का पड़ जाता है। तो वह भी कोई बहुत आ, यदि वो इफेक्टिव भी हुआ इसराइल में तो हम तक आते आते डिफरेंट ट्रायल होते होते काफ़ी समय लगेगा और वो भी सिर्फ बीमार व्यक्तियों में काम आएगा और शायद महंगा होगा, ठीक है। तो अब बात आते हैं कि ऑक्सफोर्ड ऑक्सफोर्ड का जो vaccine दिख रहा है वो प्रॉपर vaccine दिख रहा है, मतलब कि वो vaccine की ओर बढ़ रहे हैं, vaccine ब, बना लिया उन्होंने और डिफरेंट ट्रायल्स कर रहे हैं अब। लेकिन क्या वह भी बहुत उम्मीद जगा रहा है? तो अभी नहीं। साइंटिस्ट जैसे कभी दावा नहीं करते हैं, सिर्फ ऑब्जर्व करते हैं रिजल्ट्स को, और जब वो ऑब्जर्व रिजल्ट्स में जो भी अच्छी या ख़राब बातें होती हैं वो सब पब्लिश की जाती हैं साइंटिफिक जर्नल्स में, तभी वो स्वीकार्य माना जाता है, ठीक है। तो व्यर्थ की हाइप में मत आइए। यदि ऑक्सफोर्ड का vaccine भी इफेक्टिव हुआ तब भी हम तक आते आते काफ़ी समय लगेगा, हो सकता है छः महीने, एक साल, डेढ़ साल लग जाए। इसलिए आपको बाकी मेथड्स जो बचाव के हैं उन पर ज़्यादा ध्यान देना है, जैसे कि मास्क पहन के निकलना है, मास्क नहीं तो कपड़ा बांध कर, हाथ धोना, दूर से बात करना, भीड़ नहीं करना, ये सब भारत में अब भी चालू रखना होगा आपको। Vaccine का कहीं कहीं सुनकर उछल मत पड़िए, उस ठीक है, चर्चा करना तक चलता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको vaccine और दवा का अंतर समझ आया होगा और आगे से आप बुद्धू नहीं बनेंगे।